मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज है तेईस मई। 23मई2021 से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे, उसके साथ स्टैटिक जीके और प्लस जितने भी फैक्ट होंगे रिलेटेड सब कुछ बताने वाले हैं। लास्ट में एक टॉपिक ऐसा लिया जाता है जो आपके सारे एग्जाम्स के लिए, मैक्सिमम एग्जाम के लिए, चाहे जिस एग्जाम का प्रिपरेशन करते हो, railway, SSC, bank, UPSI, UP TET, लेखपाल, UPSC, UP TET, C TET, super TET, सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, एक उम्मीद सिर्फ आपसे रहती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में बच्चों को जोड़ें, सब्सक्राइब करवाएँ, शेयर करें, लाइक जरूर करें। दोस्तों, अभी तक बेल आइकन पे क्लिक नहीं किए हैं तो जरूर कर लें। दोस्तों, आप लोग के लिए पाँच मिनट का जीके और maths trick स्टार्ट हुआ है, तो आप उसको भी रोजाना देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। आज का पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने महासागर अवलोकन उपग्रह Haiyang two D, Haiyang two D, यह चीज याद रखेंगे, हयांग टू डी का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। दोस्तों, यह और कोई नहीं, यह हमारा पड़ोसी चीन है, भारत का पड़ोसी यानी कि हमारा पड़ोसी चीन ने ऐसा कारनामा किया है। दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों, यहाँ पे चीन ने एक सभी मौसम और चौबीसों घंटे गतिशील महासागर पर्यावरण निगरानी प्रणाली बनाने के अपने प्रयास के तहत एक नया महासागर निगरानी उपग्रह सफलतापूर्वक कक्षा में भेज दिया है। यानी कि समझ रहे हैं, आपके तीन लेयर होते हैं, आपको कभी हम बिल्कुल विधिवत इसको समझा देंगे किसी एक सेपरेट वीडियो में जो बारह बजे आती है। दोस्तों दोस्तों इन्होंने एक ऐसा कारनामा किया है जो कि एक ऐसा लॉन्च इन्होंने किया है दोस्तों, और चेतावनी प्रदान करेगा सारे मौसमों के बारे में, आपदाओं के बारे में, समुद्र से जितने भी आपदाएं लहर वगैरह उठती हैं ना, सबके बारे में यह जो इनका उपग्रह है यह चेतावनी प्रदान करेगा, पहले ही जानकारी दे देगा दोस्तों। दोस्तों, ये किससे लॉन्च किया गया है यह उपग्रह, तो बता देंगे दोस्तों, यह फोर बी रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया है। ये चीज याद रखेंगे, फोर बी रॉकेट, ये आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, फोर बी रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया है। दोस्तों, उत्तरी पश्चिमी चीन में जिउक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से हेयांग टू डी उपग्रह ले जाने के लिए लॉन्च किया गया था। यह बात भी याद रखेंगे, क्या नाम है उसका, जिउक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर दोस्तों, वहां से यह लॉन्च किया गया है और फोर बी रॉकेट से लॉन्च किया गया। दोस्तों, इसका बहुत सारे इसके कैटेगरीज हैं, जैसे कि एच वाई टू डी यानी कि Haiyang two D, Haiyang two B और हयांग टू सी, ये तीनों इसके कैटेगरी हैं जो कि उपग्रहों के साथ एक सभी मौसम और उच्च आवृत्ति और मध्यम और बड़े पैमाने की गतिशील महासागर पर्यावरण निगरानी के लिए बनाए गए हैं दोस्तों, याद रखेंगे। नक्षत्र का निर्माण करेगा दोस्तों ये, याद रखेंगे दोस्तों इसको। दोस्तों यहाँ पे बात हुआ जैसे कि हमारे यहाँ भारत का अगर बोलेंगे, भारत का जो स्पेस एजेंसी उसका नाम इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना हुआ था 1969 को, के सिवान उसके हेड हैं। उसी तरह अमेरिका का भी है नासा, जिसकी स्थापना 1958 में हुआ था। उसी समय हमारे डीआरडीओ का स्थापना हुआ था 1958 में। तो दोस्तों जापान का है जाक्सा, उसी तरह चीन का भी एक स्पेस एजेंसी जिसका नाम है सी एस ए दोस्तों, जिसकी स्थापना जो हुआ था 22 अप्रैल 1993 को हुआ था। और इसके जो हेड हैं दोस्तों सी एस ए के, यानी कि चीन के स्पेस एजेंसी के, तो बता देंगे झांग केजियन है। और दोस्तों इसका हेडक्वार्टर जो है हैडियन जिला जो बीजिंग में पड़ता है, चीन के बीजिंग में हैडियन जिला में स्थित है दोस्तों। इतनी बातें आप यहाँ से याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे बात हुआ है चीन का, तो चीन के बारे में सब कुछ बताते हैं हम आपको। विश्व में सबसे ज्यादा बॉर्डर शेयर करने वाला देश भी चीन ही है दोस्तों। चौदह देशों से बॉर्डर शेयर करता है, लगभग बाईस हजार किलोमीटर सीमा दोस्तों। वह चौदह देश कौन है तो बता देंगे, जितने भी आपके मिडल एशिया के कंट्री हैं, जैसे तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान दोस्तों, यह सब मिडल एशिया में जाते हैं, कजाकिस्तान है ना, इसके साथ साथ भारत, नेपाल, भूटान, म्यांमार, वियतनाम, उत्तरी कोरिया, मंगोलिया, रूस, लाओस, इतने देशों से बॉर्डर शेयर करता है। इसके संसद का नाम है नेशनल पीपुल्स कांग्रेस। उसी तरह आप यहाँ से याद रख लेंगे, रूस का संसद का नाम ड्यूमा, जापान का डायट दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों पूरे विश्व के, पूरे विश्व में सबसे ज्यादा जो जनसंख्या वाला देश है वो चीन है। इसके बाद अपना देश भारत है दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों यहाँ पे लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट लॉन्च हुआ था अभी चीन में, अप स्टार सिक्स डी दूरसंचार उपग्रह भी लॉन्च हुआ था दोस्तों यहाँ पे। दोस्तों ई कचरा का सबसे बड़ा उत्पादक देश भी चीन ही है। हाई स्पीड मैंगलेव का सफलतापूर्वक परीक्षण करने वाला भी देश दोस्तों कौन है, चीन है। बाइडू इसका खुद का नेविगेशन सैटेलाइट अभी हाल ही में लॉन्च किया था दोस्तों, याद रखेंगे। हाल ही में चीन ने अपना पारंपरिक लालटेन महोत्सव मनाया था दोस्तों। चीन को एशिया का मरीज कहते हैं, उसी तरह सेम तुर्की को यूरोप का मरीज कहते हैं दोस्तों। तो चीन की मुद्रा हमने आपको बहुत बार बताया है, युआन या रेनमिनबी। यहाँ के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, यहाँ के प्रधानमंत्री ली कियांग दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों टकला माकन मरुस्थल चीन और मंगोलिया में फैला हुआ है दोस्तों। 2022 का जो एशियाई खेल है वो चीन में होने वाला है दोस्तों। 2022 का शीतकालीन ओलंपिक भी चीन में होने वाला है, लेकिन ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जापान में होगा दोस्तों, याद रखेंगे 2022 का, यानी सॉरी 2021 का दोस्तों। चीन के मंगल मिशन का नाम तियानवेन फर्स्ट है दोस्तों, याद रखेंगे इतनी बातें आप चीन से दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया गया दोस्तों, यह सिर्फ बता देंगे कब मनाया गया दोस्तों, यह तो बता देंगे दोस्तों, यह मनाया गया था आपका 21 मई को दोस्तों। आगे अभी तीन डेट और हैं, तो जब वह डेट आएंगे तो हम उसमें आपको सारे मई के जितने भी डेट हैं सब रिवीजन करा देंगे। तो आप यहाँ से याद रखेंगे अंतर्राष्ट्रीय जो चाय दिवस है वह 21 मई को मनाया गया है, है ना दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं दोस्तों, यह चीज बता देंगे आप। दोस्तों जो इन्होंने जीता है यह बता देंगे सुरेश मुकुंद ने जीता है। उनका नाम आप याद रखेंगे क्योंकि ये पहले भारतीय हैं दोस्तों। यह दसवें नंबर का अवार्ड है दोस्तों, जो वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड है यह दसवें नंबर का होगा, यह आप याद रखेंगे। और पहले भारतीय इसको जीतने वाले कौन बन गए? सुरेश मुकुंद दोस्तों, यह बात आप यहाँ से याद रखेंगे। दोस्तों यह अवार्ड जो है जीतने वाले यह पहले भारतीय बने हैं, इस वजह से बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और दोस्तों इन्होंने हिट अमेरिकी टीवी रियलिटी शो अभी हाल ही में हुआ था वर्ल्ड ऑफ डांस में अपने काम के लिए टीवी रियलिटी शो श्रेणी में भी पुरस्कार जीता है इन्होंने दोस्तों, याद रखेंगे। और इस अवार्ड को डांस के अवार्ड यानी कि डांस के ऑस्कर अवार्ड से भी जाना जाता है दोस्तों। इस अवार्ड का जो नाम है डांस के ऑस्कर अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है इसे। ये बात आप यहाँ से याद रखेंगे दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए, हाल ही में संवाद और विकास के लिए विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस कब मनाया गया है? दोस्तों संवाद और विकास के लिए विश्व स्तर पर एक सांस्कृतिक विविधता दिवस मनाया जाता है, है ना। तो यह कब मनाया गया आपसे यह पूछा जा रहा है, तो आप बता देंगे यह मनाया गया 21 मई को दोस्तों। कब मनाया गया है? 21 मई को मनाया गया दोस्तों। संवाद और विकास के लिए विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस हर साल 21 मई को विश्व स्तर पर मनाया जाता है दोस्तों, याद रखेंगे। इसी दिन का उद्देश्य दुनिया की सांस्कृतिकियों की समृद्धि का जश्न मनाना तथा शांति और सतत विकास को प्राप्त करने के लिए समावेश और सकारात्मक परिवर्तन के एजेंट के रूप में इसकी विविधता के महत्व को उजागर करना है दोस्तों। सिर्फ इसका यही महत्व है दोस्तों। दोस्तों वर्ष 2001 में संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को जिसे बोलते हैं ने 2001 में अफगानिस्तान में बामियान की बुद्ध प्रतिमाओं के विनाश के परिणाम स्वरूप सांस्कृतिक विविधता पर सार्वभौमिक घोषणा को अपनाया। फिर दिसंबर 2002 में संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए जिसे बोलते हैं ने अपने प्रस्ताव सत्तावन दो सौ उनचास में 21 मई को संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता दिवस के लिए घोषणा कर दी, यानी कि 2002 से मनाया मनाया जाता है दोस्तों। यूनेस्को द्वारा मनाया जाता है। तो यूनेस्को के जो महानिदेशक हैं उनका नाम है ऑड्रे ओजेले, याद रखेंगे ऑड्रे ओजोलो दोस्तों, याद रखेंगे। यूनेस्को का जो गठन हुआ था 4 नवंबर 1946 को हुआ था दोस्तों। यहाँ से बहुत बार, बार क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में। यूनेस्को का जो मुख्यालय है पेरिस फ्रांस में है दोस्तों। इतनी बातें आप यहाँ से याद रखेंगे मित्रों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए, हाल ही में राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया गया दोस्तों? यहाँ पे अब आपको सारे मई के जितने भी दिवस हैं सब रिवीजन कराने वाले हैं, तो आप लास्ट तक बने रहिए। हो सके तो आप पॉज करिए वीडियो को इसी जगह, और जैसे धीरज यादव जी, सॉरी धीरज जी आपका नाम लेने में थोड़ी सी गलती हो जाती है, लेकिन अब हम सही लेंगे। धीरज यादव जी जैसे लिखते हैं सारे, उसी तरह सारे बच्चे अपने कमेंट बॉक्स में सब कुछ लिखें, चाहे रोहित हो, चाहे वह नेहा हो, चाहे वह आपके गुंजा जी हो, चाहे जो भी हो दोस्तों, है ना, चाहे राठौर जी हो, चाहे वह आपके राजू जी हो, चाहे जो भी हो, सुनील जी ही क्यों ना हो, सभी लोग वीडियो पॉज करेंगे, मई के सारे दिवस पूरा का पूरा रिवीजन करेंगे लिख कमेंट बॉक्स में दोस्तों। दोस्तों हाल ही में जो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद सॉरी राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया गया, वो कब मनाया गया तो आप बता देंगे दोस्तों, यह भी मनाया गया है 21 मई को। कब मनाया गया है? 21 मई को। अब 21 मई के सारे दिवस हम आपको रिवीजन कराते हैं। 21 मई को जो आ, मई में जितने भी दिवस हैं, पहले मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस और गुजरात महाराष्ट्र दिवस मनाया गया था। दो मई को विश्व हास्य दिवस, विश्व टूना दिवस मनाया गया था। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। चार मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस और कोयला खनिज दिवस मनाया गया था और एक दिवस मनाया गया था विश्व अस्थमा दिवस। पांच मई को विश्व हाथ दिवस और विश्व एथलेटिक दिवस मनाया गया था और एक दिवस मनाया जाता है international day of the midwife day, याद रखेंगे दोस्तों। छह मई को इंटरनेशनल नो डाइट डे मनाया गया था। सात मई को बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का इकसठवां स्थापना दिवस मनाया गया है दोस्तों, याद रखेंगे। आठ मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस और रेड क्रॉस दिवस मनाया गया था, जो कि उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी। दस मई को अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनिया दिवस मनाया जाता है। ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। सोलह मई को तीन दिवस मनाए जाते हैं मुख्य, राष्ट्रीय डेंगू दिवस, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। सत्रह मई को दो दिवस मनाए जाते हैं प्रमुख हैं, विश्व दूरसंचार दिवस और विश्व उच्च रक्तचाप दिवस दोस्तों। अठारह मई को विश्व एड्स दिवस, सॉरी विश्व एड्स वैक्सीन दिवस दोस्तों। एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है, कंफ्यूज नहीं होंगे। बीस मई को विश्व स्तर पर मधुमक्खी दिवस और विश्व मेट्रोलॉजी दिवस मनाया जाता है। इक्कीस मई को अभी हाल ही में तीन दिवस मनाए गए, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस, विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस और अभी हम आपको बता रहे हैं राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस दोस्तों। इतनी बातें आप यहाँ से याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसने ऑक्सीजन की कमी को कम करने के लिए ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सिस्टम का डिजाइन किया? दोस्तों इसमें क्या होगा, जो ऑक्सीजन होगा ना, ऑक्सीजन को रिसाइकल किया जाएगा, मतलब कि उसे दोबारा बनाया जाएगा। दोबारा बनाया जाएगा मतलब सर इसमें क्या होगा, तो आपको सब कुछ बताते हैं, आप डिटेल्स सुनिए। पहले पहले हमें जान लेते हैं जो यह मनाया गया किसके द्वारा मनाया गया है, तो बता देंगे दोस्तों यह मनाया गया है हमारा नौसेना नौसेनाओं के द्वारा, नौसेना जो हमारा दोस्तों सेना है उनके द्वारा मनाया गया। अच्छा, नौसेना की बात हुई है तो हम सारे सेना बताते हैं आपको, जो थल सेना है, जल सेना है, नौसेना है, सबके बारे में बताते हैं। जो वायुसेना दिवस मनाया जाता है दोस्तों वो आठ अक्टूबर को मनाया जाता है और वायुसेना के जो अध्यक्ष हैं राकेश कुमार भदौरिया हैं। दोस्तों थल सेना दिवस जो मनाया जाता है ना वो मनाया जाता है पंद्रह जनवरी को और इसके जो अध्यक्ष हैं, जो हेड हैं, मनोज मुकुंद नरवाने हैं दोस्तों। और जो जल सेना है दोस्तों, यानी कि जल सेना को हम क्या बोलते हैं, नौ जल सेना जो है दोस्तों, देखिए जो जल सेना है उसे नौसेना भी बोलते हैं हम लोग, याद रखेंगे। और जो वायु सेना है वो तो अलग है और थल सेना अलग है। और जो वायु सेना है, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, इसे आप सही कर लेंगे। ये दोनों का मतलब सेम है, इसमें आप बी भी ऑप्शन लगा सकते हैं और सी भी लगा सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे जल सेना दिवस जो है दोस्तों ये चार दिसंबर को मनाया जाता है और जो जल सेना दिवस के जो हेड हैं एडमिरल करमवीर सिंह है दोस्तों, याद रखेंगे। अभी हाल ही में सीडीएस एक पोस्ट गठित किया गया था, जो सीडीएस का फुल फॉर्म होता है दोस्तों चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होता है, और इसके जो हेड होते हैं वो तीनों सेनाओं के अध्यक्ष होते हैं। अब यह नहीं कहेंगे आप कि तीनों सेनाओं के जो प्रमुख होते हैं वो तो राष्ट्रपति होते ही हैं, लेकिन इसमें तीनों तीनों सेनाओं को एक जगह कलेक्ट करने के लिए एक अलग से स्टाफ की गठन किया गया है जिसका नाम है सीडीएस, चीफ डिफेंस नहीं कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ दोस्तों। इसके जो अध्यक्ष हैं बिपिन रावत जी हैं दोस्तों, याद रखेंगे इतनी बातें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, है ना दोस्तों। चलिए, हाल ही में जगन्नाथ पहाड़िया का निधन हो गया, यह कौन थे दोस्तों? जगन्नाथ पहाड़िया का निधन हो गया, यह कौन थे आपको यह बताना है। तो बता देंगे यह राजस्थान के मुख्यमंत्री थे। कहाँ के दोस्तों? राजस्थान के मुख्यमंत्री थे। अब यहाँ पे राजस्थान की बात हुई तो राजस्थान के बारे में सब कुछ हम आपको बताते हैं, जितने भी करंट से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे। दोस्तों राजस्थान का जो कैपिटल है जयपुर है, आपको पता है। और जो सीएम है यहाँ के अशोक गहलोत जी हैं और गवर्नर कलराज मिश्र जी हैं दोस्तों। यहीं पर अभी स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किया गया था, राजकोप सिटीजन एप्लीकेशन यहाँ पे लॉन्च हुआ था दोस्तों। यहीं पर स्वीट इटवरिंग अल्ट फोरम यहाँ पे लॉन्च हुआ था दोस्तों, अल्टा फोरम जिसे बोलते हैं दोस्तों। यहीं पर आयु का सेहत साथी app to consult with doctor outline यहीं पे शुरू हुआ था दोस्तों। यहीं पर रसिका कुलिया और रणथंभौर नेशनल पार्क है दोस्तों, याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे केवला धान खाना पक्षी बिहार भी स्थित दोस्तों। यहीं पर मिल्क प्रोजेक्ट की प्योरिटी यानी कि जो मिल्क प्रोजेक्ट कहिए या फिर मिल्क का जितने भी प्रोडक्ट आते हैं, मिल्क प्रोजेक्ट से जितने भी प्रोडक्ट तैयार किए जाते हैं, जैसे आपकी बर्फी हो गई, जैसे आपका दोस्तों बहुत क्वालिटी के जैसे पनीर हो गए, आपके चीज़ हो गए, तो ये सब सारे प्रोडक्ट जितने भी होते हैं उसके जांच के लिए एक प्योर फॉर श्योर अभियान शुरू किया गया था। यहीं पे एक कामधेनु डेयरी योजना शुरू हुआ था, यहीं पर इंदिरा रसोई की शुरुआत की गई थी दोस्तों। यहीं पर डेयरी क्षेत्र में एक उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया गया दोस्तों। यहाँ की लोकसभा सीट 25, राज्यसभा की सीट 10 है और विधानसभा की सीट 200 है दोस्तों, याद रखेंगे। यहीं पर अभी चिरंजीवी योजना भी हाल ही में शुरू हुआ था दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में जेके दत्त का निधन हो गया दोस्तों, यह कौन थे? जेके दत्त के बारे में आपको बताना है दोस्तों। यह सिंपल सा आप बता देंगे एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के प्रमुख, पूर्व प्रमुख थे दोस्तों, पूर्व प्रमुख रह चुके हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको पता होगा, यह जो इनके बारे में कुछ बताते हैं जेके दत्त के बारे में दोस्तों, यह जो मुंबई का जो आतंकवादी हमला हुआ था छब्बीस ग्यारह वाला, छब्बीस ग्यारह का दोस्तों, उसमें यह काउंटर टेरर ऑप्स का इन्होंने नेतृत्व किया था दोस्तों। उस ऑपरेशन का अच्छा नाम क्या था जो मुंबई आतंकवादी हमला था? ब्लैक टॉर्नेडो, बता देंगे ब्लैक टॉर्नेडो नाम था दोस्तों। उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर बैच के आईपीएस अधिकारी भी रह चुके हैं दोस्तों। दोस्तों ये सीबीआई में भी काम कर चुके हैं, इतनी बातें आप यहाँ से याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में मार्था, यहाँ पे मार्था कर लेंगे दोस्तों, उड़नतुआ यहाँ पे होता है ऊपर ना, तो यहाँ पे बना लेंगे आप भैया ऐसे। तो हाल ही में मार्था कोम किस देश की पहली मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो पहला जहां पे लग जाता है वो हमारे लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण हो जाता है। तो बता देंगे ऐसा हुआ है केन्या देश में। दोस्तों यहाँ पे केन्या की बात हुई दोस्तों, पहले इनके बारे में बात कर लेते हैं। ये इकसठ वर्षीय मार्था कोम एक शांति लेकिन कट्टर महिला है दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों केन्या के बारे में बात हुआ तो केन्या की राजधानी नैरोबी और मुद्रा यहाँ के केन्याई शिलिंग और राष्ट्रपति उहुस केन्याटा। कौन दोस्तों? उहुस केन्याटा, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन जो कल पूछा गया था आपसे, बहुत सारे बच्चों ने बहुत ही बेहतरीन आंसर दिया, लेकिन आपसे फिर एक उम्मीद है दोस्तों, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और जितना आपको आता है सब कुछ लिखने की प्रैक्टिस करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लिखिए, कुछ भी लिखिए करंट अफेयर के बारे में, लेकिन लिखिए जिससे आपका रिवीजन होगा। हाल ही में विश्व स्तर पर मधुमक्खी दिवस जो मनाया गया था वो 20 मई को मनाया गया था, अच्छा लगा आप। दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण एशिया कप 2021 अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। एशिया कप 2021 किस देश में होने वाला था ये आपको बताना है। दोस्तों आज का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आ, आ, सारे एग्जाम्स के लिए, उसके बारे में देखते हैं। पूरे विश्व, पूरे देश के जो संसद हैं, पूरे जितने देश हैं उसके नाम, जैसे मिस्र के संसद का नाम पीपुल्स असेंबली, पाकिस्तान के संसद का नाम नेशनल असेंबली, जर्मनी के बुंडेस्टैग, यूएसए के कांग्रेस, कांग्रेस कांग, जो बांग्लादेश है उसके संसद को क्या बोलते हैं, जातीय संसद बोलते हैं, इजराइल के संसद को नेसेट बोलते हैं, जापान के संसद को डायट बोलते हैं, मालदीव के संसद को मजलिस बोलते हैं, ईरान के संसद को भी मजलिस बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया के संसद को संघीय संसद बोलते हैं, स्पेन के संसद को कोर्टेस बोलते हैं, नेपाल के संसद को राष्ट्रीय पंचायत और रूस के संसद को डायट सॉरी ड्यूमा, जापान के संसद को डायट बोलते हैं, रूस के संसद को ड्यूमा बोलते हैं, चीन के संसद को नेशनल पीपल्स कांग्रेस, फ्रांस के संसद को नेशनल असेंबली, ईरान के संसद को मजलिस और मलेशिया के संसद को दीवान निगारा बोलते हैं, अफगानिस्तान के संसद को सूरा, तुर्की के संसद को ग्रैंड नेशनल असेंबली, पोलैंड के संसद को जेम्स सेज्म, मंगोलिया के संसद को खुराल, डेनमार्क के संसद को फॉलकेटिंग और स्विट्जरलैंड के संसद को फेडरल असेंबली, नीदरलैंड के स्टेट जनरल, ब्राजील के राष्ट्रीय कांग्रेस, इटली के सीनेट और कुवैत के नेशनल असेंबली और सऊदी अरब के मजलिस अल सूरा। दोस्तों इतनी चीज़ें अगर आप इस तरह रिवीजन करेंगे तो आप बहुत ही जल्द मास्टर बन जाएंगे दोस्तों। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया करिए शेयर करने की, अपने दोस्तों को जोड़ने की। दोस्तों धन्यवाद मित्रों।